स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि two thin lenses of same focal length F, एक convex और other concave, are placed in contact with each other, the equivalent focal length of the combination. देखो मान लो कि एक हम convex लेंस ले लेते हैं और एक हम concave लेंस ले लेते हैं और दोनों को ऐसे कांटेक्ट में लगा देते हैं और बोलते हैं कि इसका भी focal length F है, इसका भी एफ है, तो टोटल focal length बताओ कॉम्बिनेशन का। तो फॉर्मूला ये लगने वाला है one by F net equal to focal length one focal length two. अब दोनों का focal length same है, दोनों का focal length same है, तो अगर दोनों का focal length same है तो हमको साइन कन्वेंशन के हिसाब से पता है कि convex लेंस में लाइट रेज इस तरह से आकर के यहाँ पे मिलता है, ठीक है। तो इसका जो focal length होता है इसको हम लोग पॉजिटिव लेते हैं, ओके, क्योंकि इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं और मेजरमेंट पोल से, ऑप्टिकल सेंटर से होगा, तो यहाँ से यहाँ तक का मेजरमेंट पॉजिटिव माना जाएगा और वही focal length एफ होगा प्लस में। लेकिन अगर हम बात करें concave लेंस की, तो उसका जो रेज आता है ना वो कुछ ऐसे आकर के इधर चला जाता है, ऐसे आके इधर चला जाता है, तो इसको हम लोग बैकवर्ड प्रोड्यूस करके मिलाते हैं, यहाँ मिलाते हैं, यहाँ मिलाते हैं, तो इसका मेजरमेंट तो ऑपोजिट दिशा में करना होगा ना, focal length का मेजरमेंट ऐसे करना होगा ना, तो इसका focal length नेगेटिव होता है। अब यहाँ रखो तो one by F one plus में plus one by F two minus में। अब ये जो वैल्यू है ये वन बाई एफ और माइनस वन बाई एफ तो जीरो हो जाएगा ना, दैट मीन्स कि वन बाई एफ नेट कितना आ गया, जीरो आ गया। मेरे को एफ नेट चाहिए तो रेसिप्रोकल करो जीरो का, तो क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड। तो इसके हिसाब से मेरा आंसर नंबर, अ, फोर इसमें सही हो जाएगा। तो आई होप आप ये क्वेश्चन समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.